नमस्कार, स्वागत है आपका TNP news में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। यूक्रेन पर हमला रूस की कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी को वैश्विक मंजूरी मिलने की राह में आ गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस कोविड-19 वैक्सीन को फिलहाल इमरजेंसी यूज अप्रूवल देने में हाथ खड़े कर दिए हैं। WHO का कहना है कि यूक्रेन पर हमले के कारण रूस पर लगे प्रतिबंधों के चलते उसकी टीम इस वैक्सीन के डेवलपमेंट से जुड़े डेटा की जांच नहीं कर सकती है। डेटा की जांच होने तक मंजूरी देना भी संभव नहीं है। आगे की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP news के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताजा अपडेट्स के लिए www.tnpnews.in पर जाएं।